तो यानी shankracharya अहंकारी भी हैं और राजनीतिज्ञ भी हैं।
नहीं है। ज्ञानी तो ravan भी बहुत था, लेकिन अहंकार के लिए गड़बड़ हो गई ना। मैं shankracharya की तुलना ravan से।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। 22 जनवरी को अयोध्या में ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है और shankracharya इसको लेकर बड़े सवाल उठा रहे हैं। shankracharya का कथन ये है कि मंदिर भगवान का शरीर होता है तो आधे अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती, ये अनिष्ट है। बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ महंत आनंद स्वामी जी मौजूद हैं। महंत जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका हिंदुस्तान 24 पर।
आपका भी श्री कृष्ण मंदिर गीता धाम में हृदय से स्वागत है प्रियवर।
shankracharya कह रहे हैं कि मंदिर भगवान का शरीर होता है तो आधे अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम नहीं हो सकता है, ये अनिष्ट का संकेत है। तो क्या आप उनके कथन से सहमत हैं?
मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ प्रियवर। अक्सर हम हिंदू धर्म में एक बात देखते हैं कि यहाँ पर बड़ी विडंबना की बात है कि हम अपनी मान्यताओं को भी अपने स्वार्थ के लिए तोड़ते मरोड़ते हैं। अगर हमें थोड़ा सा सम्मान न मिले तो बस हम विपरीत बात कहना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अब तक आप भी सुनते आए होंगे कि मंदिर भगवान का घर है। हम प्यार में ऐसा कह देते हैं, जबकि यह पूरा ब्रह्मांड ही भगवान के गर्भ में है। परमात्मा तो अत्यंत विराट है। तो मंदिर पूजा का स्थान है और मंदिर एक ऐसा स्थान है कि मंदिरों की वजह से सनातन संस्कृति जिंदा है। और बल्कि मैं सनातन के बारे में ही नहीं कहूँगा, मस्जिदों की वजह से इस्लाम जिंदा रहेगा, गुरुद्वारों की वजह से सिख धर्म जिंदा रहेगा। यानी हमारे पूजा के स्थान जो हैं वह हमारी संस्कृति को जिंदा रखने का काम करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मंदिर भगवान का शरीर बिल्कुल नहीं होता है, मंदिर पूजा का स्थान है। परमात्मा का घर हम उसको इसलिए कह देते हैं कि हम प्रेम में कह रहे हैं, प्रेम में आप कुछ भी कहें चलता है। और बाकी परमात्मा का घर, भगवान का घर तो आपका दिल भी है। भगवान का घर तो हर एक स्थान पर हम परमात्मा को देखते हैं। जिस घर में परमात्मा का नाम लिया जा रहा है वह घर भी परमात्मा का घर हो जाता है। तो मंदिर को भगवान का शरीर बताना और फिर अलग-अलग तथ्य प्रस्तुत करना, मैं इसको सही नहीं मानता।
आधे अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा क्या हो सकती है?
देखिएगा, ऐसा कौन सा मंदिर है जिसमें बाद में काम नहीं हुए, बताइएगा आप मुझे। आप यहाँ पर अपने आसपास देख लीजिएगा, ये जो टोली मंदिर है अभी इसका जीर्णोद्धार हुआ है, पूरे तरीके से कितना बदल करके रख दिया है उन लोगों ने। मैं गांव के लोगों को, आसपास के लोगों को साधुवाद देता हूँ। आपके पास में यहाँ महादेव मंदिर है, कितना सारा काम। अभी यहाँ बरसी का ऐतिहासिक मंदिर है, बड़ा ऐतिहासिक मंदिर है, महाभारत कालीन मंदिर को माना जाता है, अभी बिल्कुल पूरे तरीके से बदल कर रख दिया। क्या वैसा ही है जैसा वो था? आप कितने सारे मंदिरों को देखें, आप यहाँ पर श्री कृष्ण मंदिर गीता धाम में बैठे हुए हैं, यहाँ पर जब भगवान कृष्ण की मूर्ति की स्थापना हुई थी उसके पश्चात यहाँ पर कितने सारे काम हुए हैं।
हाँ, जब मंदिर के कलश की स्थापना हो जाती है, मंदिर का गर्भगृह तैयार हो जाता है, तो उस समय हम मूर्ति की स्थापना कर सकते हैं और करते आए हैं। और हर एक मंदिर में ऐसा होता है, कोई मंदिर ऐसा नहीं है जिसमें बाद में काम नहीं होता, कोई भी मंदिर ऐसा नहीं है। मंदिर में निरंतर काम चलते रहते हैं। वह भगवान श्री राम की जन्मभूमि का स्थान है, वहाँ पर काम चलते रहेंगे और आने वाले हज़ार साल बाद भी वहाँ काम चलेगा। देख लेना, हज़ार साल बाद भी वहाँ काम चलेगा। तो इस तरह की बात करना बिल्कुल अज्ञान है। भले ही आप कहें कि shankracharya को हम ज्ञान दे रहे हैं, जो भी व्यक्ति किसी भी स्वार्थ से प्रेरित होकर के कोई बयान दे रहा होता है ना, तो वह उस वक्त चाहे जितना भी ज्ञानी हो, अज्ञानता की ही बातें करेगा।
तो shankracharya का इसमें क्या स्वार्थ हो सकता है?
shankracharya का स्वार्थ यह है कि जितने, जितना भाव मिलना चाहिए उतना भाव न दिया जाना, या फिर सर्वोत्कृष्ट आप इंसान की एक बड़ी दिक्कत की बात होती है, वह ईश्वर को कम मानता है, इंसान ईश्वर को कम मानता है, वह अपने अवतारों को ज़्यादा मानेगा। अगर मैं ईसाइयों की बात करूं तो वो जीसस को प्राथमिकता देंगे, गॉड को कम देंगे, जीसस के नाम के मर मिटेंगे। मैं मुसलमानों में भी कई बार देखता हूं कि वो रसूल अल्लाह को ज़्यादा प्राथमिकता देंगे, खुदा के बारे में, अल्लाह के बारे में अगर बात हो जाएगी तो उसको इतनी प्राथमिकता नहीं देंगे। अल्लाह के बारे में कोई अगर अपमानजनक बात करता है तो वो बर्दाश्त हो जाएगी, रसूल अल्लाह के खिलाफ नहीं होगी। हम यहाँ पर अगर बात करें, हम यहाँ पर अपने अवतारी पुरुषों का अपमान बर्दाश्त नहीं कर सकते, ईश्वर का कोई अपमान कर रहा। मूल बात क्या है, हम अपने अहंकार से जुड़े हुए हैं। ईश्वर की बात करेंगे तो सबका हो जाएगा, है ना। अब अवतार हमारे अपने हैं, हमारा धर्म, हमारी मान्यता, हमारी, तो आदमी मैं से जुड़ा हुआ है। मूल बात, चाहे किसी भी पद पर बैठा हुआ है, कितना भी ज्ञानी है, वह अहंकार से जुड़ा हुआ है। अभी एक shankracharya जी के बारे में मैं सुन रहा था, वह केवल इसलिए नाराज है कि उन्हें एक व्यक्ति के साथ आने का निमंत्रण दिया गया, है ना। यानी कि निमंत्रण तो मिलता पर बड़े बाजे गाजे के साथ में, और फिर उनको उतना ही सम्मान मिलता जितना कि वह अपना सोच रहे हैं। प्रत्येक व्यक्ति ऐसा सोचता है, मैं सबसे बड़ा ज्ञानी हूँ और मुझे प्राथमिकता मिलनी चाहिए, मुझे ऊंचा स्थान मिलना चाहिए। इस तरह की बातों को जब तक हम छोड़कर आगे नहीं बढ़ेंगे तब तक ना हम देश के लिए बेहतर हो सकते, ना धर्म के लिए, ना समाज के लिए। अहंकार छोड़ना पड़ेगा, वह जाति का अहंकार हो, पद का अहंकार हो, ज्ञान का अहंकार हो, किसी भी चीज का अहंकार हो, वह छोड़ना पड़ेगा।
देश में तो shankracharya केवल चार हैं, तो जिस तरीके से आप shankracharya पर सवाल उठा रहे हैं, तो क्या उन्हें सनातन धर्म, सनातन संस्कृति की जानकारी नहीं है, ज्ञान नहीं है?
मैंने यह नहीं कहा कि ज्ञान नहीं है, ज्ञानी तो ravan भी बहुत था, लेकिन अहंकार के लिए गड़बड़ हो गई ना। मैं shankracharya की तुलना ravan से नहीं कर रहा हूं, बिल्कुल नहीं कर रहा हूं। मैंने तो केवल एक उदाहरण दिया है और वो उदाहरण अलग से है, बिल्कुल अलग से है। मूल बात क्या होती है कि जब भी हम कोई बात स्वार्थ से प्रेरित होकर के कर रहे हैं और इलॉजिकल कर रहे हैं, जिसका कोई लॉजिक नहीं है, तो उस समय हम गलत होते हैं, चाहे हम कितने भी ज्ञानी हों, हैं तो इंसान ही आखिर, चाहे जितने भी ज्ञानी हों, हैं तो इंसान, और इंसान से गलती होगी। तो मूल बात क्या है कि अगर हम यह बात कहेंगे कि देखो भाई मंदिर पूर्ण हो जाएगा तभी स्थापना होगी, इसका मतलब तो आपने पूरे तरीके से विराम लगा दिया, अब इसके बाद इस मंदिर में कोई काम नहीं होना है। अरे गर्भगृह पूरा हो गया, स्थापना हो सकती है, क्यों स्थापना नहीं हो सकती है? तो अज्ञान की बातें हम बिल्कुल ना करें, ऐसा ऐसी बात हमें नहीं करनी चाहिए। और दूसरी बात, ऐसा कह करके हम वहाँ पर कितने बड़े बड़े विद्वान जा रहे हैं, कितने बड़े बड़े वैदिक विद्वान जा रहे हैं, बल्कि मैं कहूँगा कि इन शंकराचार्यों से भी बढ़कर के साउथ से ऐसे ऐसे मंत्र पाठी, वेद पाठी विद्वान वहाँ पर जा रहे हैं जो कि वास्तव में बड़े दुर्लभ हैं। ये सारे के सारे विद्वानों को हम अविद्वान घोषित कर दें केवल अपने उन शंकराचार्यों के चक्कर में जो कि इस कार्यक्रम का अपने अहंकार वश विरोध कर रहे हैं, उन सबको बेवकूफ़ कह दें। वो बेवकूफ़ हैं, वहाँ पर इतने सारे साधु संत बैठे हुए हैं, इतने तपस्वी, इतने विद्वान बैठे हुए हैं। तो ज़ाहिर सी बात है आप किसी न किसी की तो अवमानना करेंगे। अगर आप शंकराचार्यों के पक्ष में खड़े हैं तो इतने सारे साधु संतों की अपमान अवमानना कर रहे हैं। आप उनके पक्ष में खड़े हैं या सही बात कर रहे हैं तो फिर आप shankracharya की अवमानना कर रहे हैं, जबकि इस अवमानना और मानना से उठ करके सही आदमी को सही बात करनी चाहिए।
मेरा सवाल स्वामी जी आपसे ये है कि shankracharya तो ये भी कह रहे हैं कि ये कार्यक्रम तो रामनवमी के अवसर पर होना चाहिए था और अब 22 जनवरी को इस कार्यक्रम को किया जा रहा है। तो जिस तरीके से ये 2024 का लोकसभा चुनाव लगभग अप्रैल या मार्च में होना बताया जा रहा है, तो उसका लाभ लेने के लिए ये इस तरीके के कार्यक्रम किए जा रहे हैं।
मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैं एक आदमी को जानता हूँ, हर वक्त राम की बात करता था, राम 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 के लिए, राम के लिए सब कुछ था। मैं बड़ा आश्चर्यचकित था यह देख करके कि अभी जो ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होने वाला है, अभी वह व्यक्ति कहते हुए पाया गया कि भाई राम कोई ईश्वर थोड़ा ही थे, राम कोई भगवान थोड़ा ही थे, वो तो एक आम आदमी थे। अब एकदम से मान्यता क्यों बदल गई उसकी? इसलिए कि वह समाजवादी से जुड़ा हुआ है। अरे भाई आप पार्टी से जुड़ो, जहाँ पक्ष महत्वपूर्ण है वहाँ विपक्ष भी महत्वपूर्ण है, लेकिन आप अपनी विचारधाराओं को ऐसे मत बदलो। दूसरी बात, एक आदमी ने क्या कहा, दूसरा आदमी जो वास्तव में श्री राम के नारे लगाता था, राम भक्त दिखाई देता था, वह कह रहा है कि राम तो आदमी भी नहीं था, बल्कि अच्छा आदमी नहीं था, गंदा आदमी था राम, और कई प्रकार के प्रश्न उठाए। मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर राजनीति के कारण हमारी विचारधाराएँ बदलती हैं, हमारी मान्यताएँ बदलती हैं, तो हम किस जगह स्टैंड करते हैं यह दिख, दिख जाना चाहिए। मैं कहूँगा कि सनातन संस्कृति के लिए सबसे बड़ा खतरा इस बात का है कि हम छोटे से स्वार्थ के लिए, छोटी सी बात को लेकर के अपनी मान्यताओं को, अपनी धारणाओं को बदल लेते हैं। ठीक इसी प्रकार से जो विपक्षी लोग हैं जो कि इसको राजनीतिक रंग देना चाहते हैं, वो व्यक्ति क्या कह रहे हैं? वे कह रहे हैं कि भाई इसका रामनवमी को होना चाहिए था वगैरह वगैरह। क्या सारे के सारे मंदिरों में प्राण प्रतिष्ठा रामनवमी को होती है, श्री राम मंदिर होते हैं? या भगवान शिव के मंदिरों में शिवरात्रि को प्राण प्रतिष्ठा होती आई है? क्या ऐसा होता आया है? ऐसा बिल्कुल नहीं होता आया है। मैं एक और भी बात बता दूं कि बहुत सारे आदमी जो राम के गीत गा रहे हैं, राम की तारीफ भी कर रहे हैं, इसलिए कि वो समाजवादी से जुड़े हुए हैं या कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। वह कह रहे हैं कि हम थोड़ा सा विरोध इसलिए कर रहे हैं, हमारे नेता इसलिए विरोध कर रहे हैं कि यह कार्यक्रम राजनीतिक है। अरे भाई, ये कार्यक्रम आपको राजनीतिक दिखाई दे रहा है ना, इसलिए क्योंकि आपके मन में राजनीति है। श्री नाम का जहां नाम हो रहा है, भले ही कोई व्यक्ति राजनीति का सहारा लेकर भी नाम ले रहा है, वहां आपको विरोध नहीं करना। हजार मुद्दे पड़े हैं आपके लिए, हजार चीजें पड़ी हैं, राम के लिए बात छोड़ दीजिएगा, आप हजार जगहों पर विरोध कीजिएगा। ऐसा करके डेफिनेटली मैं पक्का कहूंगा, ऐसा करके वह अपना नुकसान कर रहे हैं। और कमाल की बात यह है कि लोगों को पता नहीं चलता कि वो अपना नुकसान, ना तो वो प्राण प्रतिष्ठा को रोक पाएंगे, ना वो मंदिर के निर्माण को रोक पाएंगे, रोक पाए हैं, और आगे अपने भविष्य को खराब कर रहे होंगे। मैं इस देश में कहूंगा, इस देश में मुसलमान भी बड़े खुश दिखाई दे रहे हैं और सहयोग करते दिखाई दे रहे हैं। और कमाल की बात, हिंदू इस तरह की बात कर रहे हैं। आपको तो अपने मुसलमान भाइयों का भी जो है धन्यवाद देना चाहिए था कि आपने पक्ष विपक्ष भुला करके, हजार मतभेद भुला करके इस कार्यक्रम में बढ़ चढ़ के आप भाग ले रहे हैं, भगवान श्री राम के गीत गा रहे हैं, दान देने की बात कर रहे हैं, बड़ी प्रसन्नता के साथ में इन्विटेशंस को स्वीकार कर रहे हैं। तो ये बहुत सारी बातें हैं, इनको राजनीतिक रंग देना नहीं चाहिए। मैं कहूँगा कि shankracharya जी भी इस बात का जवाब दें कि क्या सारे शिव मंदिर में शिवरात्रि के दिन प्राण प्रतिष्ठा हुई है? क्या सारे राम मंदिरों में रामनवमी को प्राण प्रतिष्ठा अब से पहले होती आई है? आप राजनीति कर रहे हैं और दूसरों को राजनीति का नाम दे रहे हैं, दूसरों की बातों को राजनीति का नाम दे रहे हैं।
तो यानी shankracharya अहंकारी भी हैं और राजनीतिज्ञ भी हैं।
अगर वो इस तरह की इलॉजिकल बात कर रहे हैं तो वो राजनीति से प्रेरित हैं या अहंकार से प्रेरित हैं, इनके पीछे कोई लॉजिक नहीं है।
एक पोस्टर मैं लगातार देख रहा हूँ, उसमें भगवान श्री राम का बाल रूप दिखाया गया है और नरेंद्र मोदी की वो उंगली पकड़े हुए हैं, उन्हें बड़ा दिखाया गया है और ऐसा दिखाने का प्रयास किया गया है जैसे नरेंद्र मोदी भगवान श्री राम की उंगली पकड़कर उन्हें मंदिर में ले जा रहे हैं। तो ये कहाँ तक सही है?
ये बिल्कुल अज्ञान है। हालांकि मैंने इस पोस्टर को देखा नहीं है, लेकिन बहुत सारे आदमी अपने नेता को बड़ा दिखाने के लिए इस तरह के कार्य करते हैं। इसके लिए मैं मोदी जी को जिम्मेदार नहीं ठहराऊंगा, योगी को या फिर पार्टी के लोगों को जिम्मेदार नहीं ठहराऊंगा। बहुत सारे लोग मोदी जी का मंदिर बनाए हुए हैं, बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं, सचिन का मंदिर, सचिन तेंदुलकर का मंदिर बना हुआ है। अब उसमें सचिन तेंदुलकर ने थोड़ा ही कहा है मेरा मंदिर बनाओ। तो इस तरह से भाव से भावित होकर जो व्यक्ति ऐसा काम करते हैं वो बड़ा अपराध करते हैं और वो संस्कृति के खिलाफ है। इस तरह के लोगों को, लोगों का पता लगा करके इस तरह के लोगों को समझाना चाहिए और इस तरह के कृत्य को बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ये चीज़ें हिंदू धर्म के लिए, सनातन संस्कृति के लिए अच्छी नहीं है।
चलिए, तो महंत आनंद स्वामी जी को आपने सुना। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए हिंदुस्तान 24 के साथ। नमस्कार।